नमस्कार, मैं राम स्वागत करता हूँ आपका MP swaraj पर। श्रीलंका से भागे राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे अब मालदीव छोड़कर सिंगापुर रवाना हो गए हैं। उन्हें सिंगापुर ले जाने के लिए निजी विमान मालदीव पहुँचा था। वहीं कोलंबो में विरोध प्रदर्शन अभी भी जारी है। इस बीच संसद भवन की सुरक्षा के लिए टैंकों की तैनाती कर दी गई है। अब बड़ा सवाल यह है कि श्रीलंका की यह हालत आखिर हुई कैसे? 1948 में आजाद होने वाला श्रीलंका मानव विकास सूचकांक के मामले में उच्च प्रदर्शन करता रहा है। शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा और आमदनी जैसे मामलों में श्रीलंका का प्रदर्शन भारत से बेहतर रहा है। 2020 की रिपोर्ट में मानव विकास सूचकांक में श्रीलंका बहत्तरवें स्थान पर रहा, जबकि भारत का 131वां स्थान था। विश्व बैंक के मुताबिक श्रीलंका की साक्षरता दर बानवे प्रतिशत थी और भारत इस मामले में बहुत पीछे है। यह समझना जरूरी है कि इतना सब कुछ अच्छा चलने के बाद अचानक श्रीलंका के साथ ऐसा क्या हुआ कि वह कंगाल हो गया। आज हम स्वराज स्पेशल में आपको यही समझाने की कोशिश करेंगे कि श्रीलंका के कंगाल होने के पीछे आर्थिक और राजनीतिक दोनों कारण हैं। चलिए पहले मैं आपको बताता हूं राजनीतिक कारण क्या है।
श्रीलंका पर इक्यावन अरब डॉलर के कर्ज का बोझ है। चीन का श्रीलंका के ऊपर पाँच बिलियन डॉलर से ज्यादा का कर्ज है। भारत और जापान जैसे देशों के अलावा आईएमएफ, एशियन डेवलपमेंट बैंक जैसे संस्थानों का भी लोन उधार है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक अप्रैल 2021 तक श्रीलंका के ऊपर कुल 35 बिलियन डॉलर का विदेशी कर्ज था, जो अब इक्यावन अरब डॉलर पर पहुँच चुका है।
ये तो हो गई राजनीतिक कारणों की बात। अब समझिए आर्थिक कारण क्या है। श्रीलंका संकट का सबसे बड़ा कारण है सरकार की गलत आर्थिक नीतियां, विदेश से बड़ी मात्रा में कर्ज लेना और टूरिज्म से कमाई ना होना।
ईंधन आयात के लिए जरूरी विदेशी मुद्रा में भारी कमी आर्थिक संकट की सबसे बड़ी वजह है। देश बिजली कटौती, खाने पीने के सामान, इधर और दवाओं की कमी से जूझ रहा है। आवश्यक वस्तुओं की किल्लत की वजह से कीमतें आसमान छू रही हैं। कोरोना और ईस्टर बम धमाके के कारण टूरिज्म ठप हो गया है और आय का बड़ा हिस्सा टूरिज्म से आता था।
इस वीडियो में हमने आपको श्रीलंका संकट के कुछ अहम कारण समझाने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा।
मध्य प्रदेश की हर छोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए MP swaraj.